हेलो दोस्तो स्वाग आता है सुपीरियर स्पाइडर मैन के एपिसोड 28 में और मुझे बहुत ही बुरा लगा आप लोग आज कल मैं कुछ भी पूछता हूं उसका कमेंट सेक्षन में कुछ भी रिप्लाई नहीं देते एनिवे हां मैंने गल्तिक कर दिया यार दोस्तों मैं ब कफल मीठा होता है और वह आप लोग पाएंगे बहुत ही जल्दी चल चली शुरू करते हैं इस एपिसोड में क्या होता है हम लोग देखा था स्पाइडर आइलेंड के उपर ग्रीन गॉबलीन ने अटाक कर दिया है उसके पूरा गॉबलीन आर्मी ने और अभी हम लोग द ग्रीन के अल्गोरिध्म को वो कात नहीं पाया था और ग्रीन गॉबलीन के आर्मी जब अटाक करने आ था तब उसके कोई भी security कैमेरा में यह पहले से अलर्ट नहीं हुआ था इसलिए ग्रीन गॉबलिन का आर्मी अटाक करने में सक्सेस्फूल रहे और तभी स्पाइडर आइलेंड के जो भी लक्षक थे मतलब स्पाइडर आर्मी थे इस मतलब चौकरना आकरमन से सब लोग घबरा गया और तभी सब लोग स्पाइडर मैन से पूछने लगे अभी उन लोग को क्या करना चाहिए स्पाइडर मैन तोड़ा सा करके टाइम ले ही रहा था उसे सोचने के लिए टाइम नहीं मिला था और तभी एक bump उसी कमरे के अंदर गिर पड़ा और जो spider army के आदमी आये थे अंदर वो मर चुके थे और तभी spider man अपने personal assistant जो robot है उसके साथ उधर से निकल जाता है और वो बाकी लोगो को बोलता है green goblin के army को उधर ही रोक के रखो उन लोगो को अंदर आने मत देना उन लोगो को जीतने मत देना और ये बोलते हुए spider man समून दर में गिर जाता है उसी robot के पीट के पीछे और उ वो लोग spider man को भागते हुए देख लेते हैं और वो लोग spider man का पीछा करते है उधर हम लोग देखते है पीटर पार्कर अभी जो spider man का consciousness के अंदर है वो अभी डॉक्टर ओटर ओक्टेविस के पूरे लाइफ को जी रहा है मतलब उसके डॉक्टर ओक्टेविस के लाइफ के जो भी अंश है उसके experiences है उसको जी रहा है और इससे पीटर पार्कर और भी confused होता जा रहा है कि वो एक्टर पार्कर है या डॉक्टर ओक्टेविस है उधर हम लोग देखते है ग्रीन गॉबलिन आजाता है ग्रीन गॉबलिन आर्मी के सामने जहां पे spider island पे ग्रीन गॉबल या फिर उसे कैसे निकालना है उसके hideout से और तभी ब्रीन गॉबलिन बताता है एक भैंकरी प्लैन और वो है spider man के नजदी की जो भी रिष्टेदार या फिर उसके girlfriend, ex girlfriend है हम लोग तो समझ में आगे आही गया होगा अभी तक उन लोग के उपर आक्रमन करने के लिए उधर ह लोग देखते है मेर जे जोनाथ जेमसन अभी लाया है नए तरीके का spider slayer जो कि इसने alchemics company के मदद से बनाया है और ये अभी वो press conference में तो ये बताता है कि actual में ये green goblin army के साथ fight करने के लिए बनाया गया है लेकिन actual में उसका destination था या फिर उसका मकसद था spider man को मार गिराने क क्योंकि बहुत दिनों से spider man उसके नाक में दम कर रखा है और ये जब मेरी जन वाटसन उसके अभी current boyfriend के साथ देख रही थी तब ही उधर green goblin के army जो कि hub goblin के मतलब छोटे minions थे वो लोग आ जाते है अभी attack करने के लिए और तभी जब वो मेरी जन वाटसन तभी तयार होके web swing से उन लोगो दिवार पर चिपका देता है और ये web उसको मिली थी spider man से या फिर पीटर पारकर से और जब ये बंदा पूछता है उससे कि तुम्हें ये कहां से मिला तो वो बोलती है कि मेरा ex boyfriend spider man के लिए mechanism ये सब कुछ technologies बनाता था और उसने मुझे gift किया था और तभी मेर पहले बार का tactics नहीं है ये tactics वो बहुत दिनों से आजमा रहा है और Mary Jane Watson को सही तरीके का formula पता है जो इस tactics को मतलब जैसे green goblin आकरमन कर रहा है उससे कैसे बचना है और उधर Peter Parker आ जाता है अपने Parker Industries में जो कि Hudson River के पास ही है और वो जब बात करी रहा था अपने partner से और तभी उ और वो करली कूपर के अभी भी मतलब वो किड्नाप हो गई है करली कूपर के किड्नाप के मामले के बारे में अभी भी Peter Parker के पीछे परी हुई है और वो Peter Parker के ऊपर खतरनाक हमला मोर देता है लेकिन तब ही आ जाता है monster जो कि green goblin army में है और ये actual में करली कूपर है और वो आ जाती है Peter Parker के पीछे क्योंकि उससे पता है spider island से spider man भाग गया था और spider man ही actually Peter Parker है तो इसलिए वो रहत के साथ कुछ तो fight करती रहती है और उधर Peter Parker के सामने अभी वो अपना मुखोटा उतारती है और Peter Parker उसे देख के चौक जाता है क्योंकि Peter Parker को पता है कि काली कूपर को पता ह है कि Peter Parker ही actual में spider man है तो तब ही उसे शौक लगता है कि अभी जब काली एक monster बन गयी है इसका मतलब Green Goblin Army को भी शायद पता चल गया होगा कि वही actual में spider man है और उधर हम लोग देखते है Green Goblin ने अपने आर्मी के सभी लोगों को पीटर पार्कर के करीबी रिष्तिदार के पास भेज़े है अभी Green Goblin Army के कुछ लोग अंट में और जे जेमसन के पास पहुच गये है लेकिन उधर पहुचने से पहले ही मेरी जेन वोट्सन और उसके बॉइफ्रेंड उन लोग को लेके उधर से भाग चुकी है और वो जात जाते अपने आंट को भी कॉल कर रही थी और बोल रही थी कि उसको भी भाग जाने के लिए क्योंकि शायद या फिर ज़रूर Green Goblin के आर्मी उसके पास भी आएंगे इसका मतलब Green Goblin के आर्मी Spider-Man मतलब Peter Parker के नजदी की जो भी रिष्तिदार है सभी लोग के पास आ रहे है त वो अपना दिमागी संतुलन ठीक में कर पा रहा है और उधर कारली कॉपर मतलब मॉंस्टर बनी हुई कारली कॉपर Peter Parker के उपर हमला मोर देती है लेकिन Peter Parker का जो असिस्टेंट है रोबोट असिस्टेंट वो उसका सामने आ जाता है और तभी उसको मार गिराते हुए कारली क उपर Parker Industries के अंदर चला जाता है जहां पे Peter Parker और सजनी अंदर चले गई थी और उधर तभी कारली कॉपर अंदर हमला करने जाते ही Peter Parker का सेफटी मेजर टेकनोलोजी जो बनाया हुआ है वो है डॉक्टर ओक्टेवियस का बहुत सारा हाथ और वो हाथ आके कारली कॉपर के मुर देने में या फिर सम्हुले को डिस्ट्रॉइ कर देने में ज्यादा भी टाइम नहीं लगा और पेटर पार्कर दूसरे तरफ भाग जाता है और सजनी भी दूसरी तरफ भाग जाती है और तब ही Peter Parker के पीछे ही हमला करते हुए एक मॉन्स्टर मतलब कारली कॉपर आज मैं किसी तरह भी इसे इधर से जाने नहीं दूँगा जिन्दा और ये बोलते हुए वो कारली कूपर के उपर अटाक कर देता है और तभी कारली कूपर का हेट सेट जो है जो की ग्रीन गॉबलिन के साथ कम्यूनिकेशन करने में लगा था वो हेट सेट तूट जाता है तो इस मॉंस्टर बन गी है और मॉंस्टर से उसे अभी वापस इंसान बनना है तो इसलिए पीटर पार्कर या फिर डॉक्टर और अटॉक्टिविस का ब्रेन जो भी है इसके अंदर उसे उसका मदद चाहिए उधर हम लोग देखते हैं इंपार स्टेट इनिवर्सिती में एनम मर भी रिष्टता जो भी है उन लोगो मैं सेफ करने वाला हूँ ये बोलके एनम और ये मरकोनी को वो किड्नाप कर लेती है तो इसी के साथ दोस्तों सुपीरियर स्पाइर मैं के एपिसोड 28 खतम हो जाता है अगर इस वीडियो को 50 लाइक्स मिल जाए कल तक तो मैं 24 घंटे के अंदर दूसरा वीडियो अपलोड कर दूँगा ये वादा रहा आप लोगो और 50 लाइक्स नहीं मिले तो भी शायद अपलोड कर दूँगा क्योंकि मुझसे ये बरदास्त नहीं होते जा रहा है क्योंकि ये सीरीज बहुत ही संसनी केस बनते जा रहा है तो अभी के लिए गुद्बाई दोस्तो और गुटनाइट और विकेंट